Hello everyone, this is Abhishek Rai and welcome you all to your favourite YouTube channel Rai educational. Rai educational channel पे आप सभी भाई बंधुओं का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, दिन भर तो हम लोग उनहत्तर हज़ार भर्ती विशेषता न्यूज़ों पे फोकस करते रहते हैं, हर जगह सोशल मीडिया पे कि क्या एक्टिविटी हो रही है, सबको हम लोग को कैचअप करना है और आप ऑडियंस तक हमको पहुंचाना है जो हमारे आप सब्सक्राइबर्स हैं। कहीं ना कहीं मैं सोचता हूँ कि एक ना एक कोई एक वीडियो शाम तक, रात तक आप तक पहुँचा दूँ जो मित्र हमसे जुड़े हैं पढ़ने के लिए। तो CTET 2019 की प्रिपरेशन में मोस्ट इंपॉर्टेंट तो कह सकता हूँ इसको, मोस्ट इंपॉर्टेंट CTET इवन नहीं, अभी आपकी रिसेंट में जो SUPERTET हुए हैं, UPTET हुए हैं, कोई भी एग्ज़ाम दें, D triple S B, K V S, N V S, कोई भी एग्ज़ाम दें, अधिगम अक्षमता से एक प्रश्न बनता ही बनता है। और ये अधिगम अक्षमता अगर मैं बात करूँ SUPERTET में, ये गलत आपका उत्तर माना गया था, है ना। जो पढ़ने और लिखने की अक्षमता को क्या बोलते हैं, तो वहाँ पे माना गया था डिसलेक्सिया, डिसलेक्सिया होगा लेकिन उसको डिस्प्रेक्सिया होगा पूरा एक पूरे को मिला के। तो ये सारी चीज़ें, सारे के छोटे छोटे फैक्ट्स बारीकी से हम लोग समझेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है ये आप लोगों के लिए, तो बने रहिए इस वीडियो पे और वीडियो लाइक करिएगा, मैक्सिमम शेयर करिएगा, ताकि जो मित्र सात जुलाई CTET 2019 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये वीडियो। आपकी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी परीक्षाओं में। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को ऐसे ही लेटेस्ट वीडियोस के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हम लोग सीखेंगे इसमें कि सीखने संबंधी जो विकार होते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं learning disabilities, उसमें क्या कौन कौन से विकार होते हैं, कौन कौन से disabilities होती हैं, उनको हम बारीकी से समझेंगे। और पहला है हमारे पास एलेक्सिया। एलेक्सिया एलेक्सिया क्या होती है? एलेक्सिया होती है भाषा सीखने में कठिनाई। तो एक एक प्रॉपर आप गाइडेंस जो मैं दे रहा हूँ, हम लोग स्ट्रैटेजिकली पढ़ना है, हार्ड वर्क नहीं करना है, स्मार्ट वर्क करना है और टेक्निकली स्ट्रैटेजिकली पढ़ाई करनी है। ये अल्फ़ाबेट पहले आता है तो वहीं से मैं शुरू कर रहा हूँ। तो एलेक्सिया होता है भाषा सीखने में। हम लोग शुरुआत करते हैं, भाषा सीखते ही ना, पहले पहले सीखना प्रारंभ करते हैं, है ना। तो एलेक्सिया क्या होता है? भाषा में हम जो कठिनाई फील करते हैं वो कठिनाई को प्रदर्शित करता है एलेक्सिया। उसके बाद आता है हमारा दूसरा जो विकार है सीखने संबंधी, उसको हम लोग बोलते हैं डिसलेक्सिया। यानी एलेक्सिया में डी लगा दीजिए, बस वही है, ठीक है। तो डिसलेक्सिया हो गया, ऐसे याद रखिएगा। याद करने का ट्रिक भी बताता चल रहा हूँ ताकि आपको दो समय कन्फ्यूज़न ना हो, क्योंकि मैक्सिमम कन्फ्यूजन होता है, कन्फ्यूजन के चक्कर में हम लोग चारों ऑप्शन मिलते जुलते लगते हैं, उसमें कहीं ना कहीं गलत हम लोग उत्तर लगा के आते हैं। तो एलेक्सिया में भाषा सीखने में, यानी एक बस भाषा सीखने में हमको परेशानी होती है, और जब डिसलेक्सिया हो जाता है तो भाषा को हमको पढ़ने में कठिनाई होने लगती है। यानी डी से डिसलेक्सिया, डी से disability, किसमें? भाषा पढ़ने में।
पढ़ेंगे उसमें हमको कठिनाई आती है डिसलेक्सिया, और भाषा को सीखने में तो एलेक्सिया होती है। ये दोनों को कन्फ्यूजन दूर कर लीजिएगा कि बहुत इंपॉर्टेंट है ये वीडियो। नेक्स्ट है हमारा डिसकैलकुलिया। ये तो आपको एकदम याद रहेगा, क्यों? क्योंकि ये है ही ऐसा। डिसकैलकुलिया है हमारा गणित के सवाल हल करने में कठिनाई आना। तो अब आपको इसको मैं याद करने को बता रहा हूँ कैसे याद करेंगे। कैलकुलिया है, तो कैलकुलिया को हम याद रखेंगे कैलकुलेशन से, है ना। कैलकुलिया को याद रखेंगे हम लोग कैलकुलेशन से। और कैलकुलेशन हम किस में करते हैं मित्रों? कैलकुलेशन तो हम लोग करते हैं किसमें? मैथमेटिक्स में। तो सारी गणना वाली जितनी भी कार्य है, कैलकुलेटर, ऐसे भी याद रखो कैलकुलेटर, कैलकुलेटर का यूज़ होता है। हम कोई गणना चीज़ की करते हैं, कोई गणित संबंधी कार्य करते हैं तो कैलकुलेटर का यूज़ करते हैं ना। तो गणित के सवाल हल करने में जो कठिनाई आती है वो क्या हो जाता है हमारा? डिसकैलकुलिया। अब आगे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा है, नेक्स्ट हमारा जो disability है जिसको हम लोग बोलेंगे वो है डिसग्राफिया। अब ये भी आपको याद होगा, कैसे याद होगा देखिए। डिसग्राफिया में क्या वर्ड हम पकड़ रहे हैं? ग्राफ। क्या पकड़ रहे हैं? ग्राफ। ग्राफ क्या होता है? ग्राफ हम लोग किस चीज़ से बनाते हैं? कॉपी पे, पेज में, पेंसिल से, पेन से ही तो बनाते हैं ना। तो वहाँ पे क्या करते हैं हम लोग? लिखने वाला कार्य करते हैं। तो डिसग्राफिया से याद रखिएगा लिखने में कठिनाई होना, यानी लिखन में जो अक्षमता होती है, राइटिंग disability को हम लोग बोलते हैं डिसग्राफिया, है ना। पुनः एक एक को दोहरा दूँ, इसके बाद अब फिर हम अगले पे चलेंगे। ए से होता है, स्टार्ट होता है एलेक्सिया। एलेक्सिया होता है भाषा हम लोग जो सीखते हैं उसमें कठिनाई होना, यानी लैंग्वेज को लर्न करने में disability जो होती है वो हमारी एलेक्सिया होती है। फिर सेकंड हमारी डिसलेक्सिया। डिसलेक्सिया यानी भाषा पढ़ने में कठिनाई। एलेक्सिया में हम लोग डी लगा दिए, तो भाषा पहले सीखेंगे फिर उसको पढ़ेंगे, है ना। सीखेंगे तो ही तो पढ़ पाएंगे, नहीं तो गलत सलत पढ़ लेंगे, कुछ हमको पता ही नहीं रहेगा कि भाषा जब पता ही नहीं हमको तो क्या पढ़ेंगे। तो सबसे पहले ए, ए फॉर एलेक्सिया, एलेक्सिया पहला लेटर है, ए फॉर एप्पल पहला होता है, ऐसे याद रखिएगा, है ना। एलेक्सिया यानी भाषा सीखने में कठिनाई, डिसलेक्सिया भाषा पढ़ने में कठिनाई। नेक्स्ट है डिसकैलकुलिया। ये तो याद करने की ज़रूरत नहीं, क्यों? क्योंकि यहाँ पे कैलकुलेशन आ गई है। कैलकुलिया यानी कैलकुलेटर या कैलकुलेशन, और किस में करते हैं हम लोग? गणित में करते हैं। तो बस याद रखिएगा गणित जहाँ पे आ जाए ये डिसकैलकुलिया है, डिसकैलकुलिया। और आपका नेक्स्ट है डिसग्राफिया। ग्राफ हम कहाँ बनाते हैं? पेंसिल से पेज में बनाते हैं, कॉपी में बनाते हैं, यानी लिखने का काम कर रहे हैं। तो लिखने में जो कठिनाई होती है, राइटिंग disability जिसको हम लोग बोलते हैं, वो क्या होती है हमारी? डिसग्राफिया होती है। चलते हैं नेक्स्ट सीखने संबंधी विकार को देखते हैं।
कुछ और विकारों को हम लोग देख लेते हैं। नेक्स्ट विकार है डिस्पेजिया। डिस्पेजिया है तो डिस्पेजिया का क्या होता है? डिस्पेजिया में होते हैं गति कौशल विकृति, यानी कि गति यानी कि जो स्पीड होती है उसमें हम लोग अक्षमता हमारी रहती है, मतलब ज़्यादा कोई चीज़ थोड़ा स्पीड बढ़ा दी जाए तो वो नहीं समझ में आती बच्चे को, उसमें डिसेबल हो जाता है। और कहीं वहीं तार्किक एबिलिटी वाला बच्चा, ज़्यादा स्ट्रांग माइंड सेटअप वाला बच्चा जल्दी से सारी चीज़ों को जल्दी समझ लेता है। कुछ बच्चे होते हैं जल्दी जल्दी पढ़ाया जाए तो कुछ नहीं समझ में आता है, पता नहीं क्या पढ़ाया गया क्लास में, उनको तो कुछ समझ ही नहीं आया, तो वो डिस्पेजिया के शिकार होते हैं। नेक्स्ट है आपका डिस्प्रेक्सिया, ये इंपॉर्टेंट है आपका। जितना भी अभी तक आपने पढ़ा है सबको जोड़ लीजिए, वही हो जाता है आपका डिस्प्रेक्सिया। बोलने, पढ़ने, लिखने संबंधी जो कठिनाई होती है, और यही आपका प्रश्न पूछा गया था आपके 2019 6 जनवरी का जो आपका उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का परीक्षा हुआ है, उसमें यही प्रश्न पूछा गया था कि पढ़ने और लिखने की अक्षमता को क्या बोला जाता है। तो वहाँ पे ऑप्शन था डिस्प्रेक्सिया, लेकिन आयोग ने डिसलेक्सिया माना है, जो पूर्णतः गलत है। कुछ लोग, मैं जब ये बता रहा था, सॉल्व कर रहा था, तो कुछ लोग बता रहे थे नहीं डिसलेक्सिया होगा, लेकिन अगर आप ध्यानपूर्वक हर जगह किताबों को पढ़े होंगे, इसीलिए मैं बोलता हूँ कंफ्यूज ना रहिए। मैं जैसा बता रहा हूँ ट्रिकी वे से, वैसे ट्रिकी वे से याद रखेंगे। एलेक्सिया क्या होता है भैया? एलेक्सिया होता है भाषा सीखने की अक्षमता। डिसलेक्सिया क्या होता है? भाषा आप सीख लिए हैं तो उसको हम लोग अब पढ़ लेंगे, तो पढ़ने की अक्षमता है ना। फिर कैलकुलिया क्या, डिसकैलकुलिया क्या है? गणित संबंधी। और डिसग्राफिया क्या है? लिखने संबंधी। ये तो चार तो एकदम रट गए हमको। और पांचवा क्या है? इन सबको समअप कर दो तो डिस्प्रेक्सिया हो जाएगा। ये पांच मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, अगर ये इनमें आपको कन्फ्यूज़न नहीं है, और I hope कि इस वीडियो के बाद नहीं रहेगा, 110% गारंटी इस बात की है। अगर आपने ध्यानपूर्वक वीडियो देखा है तो आपको कोई कन्फ्यूज़न नहीं रहने वाला भविष्य में। तो याद रखिएगा डिस्प्रेक्सिया क्या होता है? बोलने, पढ़ने और लिखने के संबंध में जो कठिनाई आती है बच्चे को, हर चीज़ों में उसको कठिनाई, बोलने में भी उसको कठिनाई महसूस होती है, पढ़ने में भी कठिनाई महसूस होती है, और जब फिर बोल ही नहीं पा रहा, पा रहा है और पढ़ ही नहीं पा रहा है तो लिखेगा कैसे, तो लिखने में भी उसको कठिनाई महसूस हो रही है। तो ये सारी कठिनाइयाँ जो मिलाकर बोली जाती है डिस्प्रेक्सिया कहा जाता है। अगला हम लोग पढ़ते हैं प्रोजेरिया। ये थोड़ा एडवांस टाइप का आपकी कठिनाई है, disability है। कम आयु में वृद्ध लगना, ये प्रोजेरिया होता है। जैसे आपने एक अमिताभ बच्चन साहब की मूवी देखी होगी पा, उसमें जो बच्चे को जो विकार हुआ रहता है वो प्रोजेरिया नामक रोग हुआ रहता है, मतलब कम आयु में वृद्ध लगने लगता है बालक। I hope कि आप रिकॉल कर ले होंगे कि वो मूवी में कैसा था जो पा मूवी थी।
और आखिरी में हमारा डिमनेसिया। डिमनेसिया यानी कि तर्क, चिंतन, स्मरण शक्ति कमज़ोर होना। जिस बच्चे को रिकॉल नहीं हो पाता है, अच्छे से अपनी बात नहीं रख, जब कोई चीज़ उसके पास रहेगा ही नहीं, रिकॉल ही नहीं कर पाएगा, कितना भी पढ़ेगा उसको याद ही नहीं रहेगा कोई चीज़, तो कैसे तर्क करेगा, सोचेगा कैसे किसी चीज़ के बारे में, तो स्मरण शक्ति उसकी एकदम कमज़ोर होती है, तो उसको हम लोग बोलते हैं डिमेंशिया। तो I hope ये पांच चीज़ें तो आप याद रखिएगा, बाकी की ये तीन चीज़ें नहीं याद रहती, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन पांच याद रखिएगा, एलेक्सिया, डिसलेक्सिया, डिसकैलकुलिया, डिसग्राफिया और डिस्प्रैक्सिया। ये पांच चीज़ें मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। I hope कि आपको याद हो गया होगा। अपने कमेंट करके ज़रूर बताइएगा जो मित्र वीडियो देखें कि उनको याद हुआ या नहीं हुआ ये ट्रिक से। और ऐसे ही बेहतरीन वीडियोस के लिए चैनल पे नए हैं तो हम तैयारी पूरी कराते हैं, आप सभी प्लेलिस्ट जाके 2019 CTET में देख सकते हैं, 50 से ज़्यादा वहाँ पे वीडियोस अपलोड हो चुकी हैं और आने वाले समय में रोज़ एक एक वीडियोस तो आती रहती हैं। तो stay tune on Rai education, और अच्छा लगा वीडियो तो लाइक तो ज़रूर करिएगा और मैक्सिमम शेयर करते रहिएगा, अपने दोस्तों तक पहुंचाइएगा जरूर ये video. Thank you so much, God bless you all, Bharat माता की जय।